Hello friends, this is Varsha, welcome back to my channel. Eklavya शिक्षक भर्ती में आपके पीजीटी, TGT, hostel warden और सभी जो पोस्ट निकली हैं उनमें knowledge of ICT के भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसका एक पूरा पार्ट है। किसी एग्जाम में आपके टेन मार्क्स के क्वेश्चंस हैं एंड किसी में ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपका जो कंप्यूटर है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे, तो उसकी क्लासेस आपको चैनल पर फ्री कराई जा रही हैं। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे सभी को बेनिफिट हो, ठीक है। तो आज आपकी क्लास टू है। क्लास वन की पीडीएफ भी टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दी गई है, आप सभी उसी को उसको देख सकते हैं। ओके, स्टार्ट करते हैं वीडियो। फंडामेंटल का ही के ही क्लासेस अभी चल रहे हैं, क्योंकि कंप्यूटर क्या है, उसका जो फंडामेंटल है, उसकी हिस्ट्री है, जनरेशन्स हैं, उन सभी को जानना पहले बहुत ज़रूरी है। कल आपकी एक क्लास हुई है, उसको देख लीजिएगा। ये अस्थायी रूप से प्रसंस्करण के लिए डेटा और प्रोग्राम रखता है और सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस डेटा और प्रोग्राम को स्थायी रूप से संग्रहित करता है। यहाँ पर बात हो रही है सॉरी मेमोरी की। ओके, तो मेमोरी क्या करता है, ये अस्थायी रूप से डेटा को और प्रोग्राम को अपने में सेव रखता है और सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस होती है वो डेटा और प्रोग्राम को स्थायी रूप से संग्रहित रखता है, ठीक है। ये संसाधित होने के लिए डेटा में निर्देशों को रखने के लिए सीपीयू के साथ काम करता है। अब जो मेमोरी है, ठीक है, तो उसकी जो हार्ड ड्राइव होती है वो आपको जो सीपीयू है उसमें मिलेगी, ठीक है। तो जो डेटा होता है वो स्टोर कहाँ होता है, मेनली सीपीयू में होता है। उसका जो पूरा चार्ट है वो कल की क्लास में आपको दिखाई देगा कि सीपीयू के अंदर कौन-कौन से पार्ट आते हैं, जिसमें आपकी एएलयू यानी कि arithmetic logic unit, primary memory, secondary memory, ये सभी मेमोरीज सीपीयू में होती हैं। ओके, मेमोरी उस समय आपके द्वारा उपयोग किए जा रहे किसी भी प्रोग्राम के लिए निर्देश और डेटा रखती है। मेमोरी वह पहला स्थान है जहां डेटा और निर्देश इनपुट होने के बाद रखे जाते हैं। संसाधित जानकारी को आउटपुट डिवाइस पर वापस लाने के लिए मेमोरी में रखा जाता है। जब आप कुछ भी इनपुट कर रहे हैं, ठीक है, कुछ भी टाइप कर रहे हैं, तो हमने बताया था कि नैनो सेकेंड्स में आपको आउटपुट मिल जाता है। जब आप उसको सेव कर लेते हैं तो कंप्यूटर में वो सेव हो जाता है। तो सेव कहाँ होता है, सीपीयू में होता है। आप उसको कभी भी ओपन करके देख सकते हैं, चाहे वन मंथ के बाद में, चाहे टू मंथ्स के बाद में, जब तक आप उसको सेव रखेंगे तब तक वो सेव रहेगा। एंड जब अगर आप उसको डिलीट कर देंगे तो वो आपके कंप्यूटर से डिलीट होकर रिसाइकल बिन में जाएगा। ओके, एंड रिसाइकल बिन से जब आप डिलीट कर देंगे तो वो आपके कंप्यूटर से पूरा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। मेमोरी को बाइट्स या मेगाबाइट्स में मापा जाता है। मेमोरी मूल रूप से दो प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है। तो जो हिंदी वाले हैं वो इंग्लिश ज़रूर देखते रहें, क्योंकि कंप्यूटर की जो लैंग्वेज है हिंदी में बहुत ज़्यादा टफ है, तो उसको इंग्लिश में साथ ही साथ समझते हुए चलें। ओके, मेमोरी कौन कौन सी है, पहले देखते हैं primary memory. There are two types of primary memory as follows. Primary memory भी टू टाइप्स की होते हैं, ठीक है। पहली है आपकी रीड ओनली मेमोरी। तो इसको ही आप थोड़ा इसके नाम पर ही जब जाएंगे तो लिखा हुआ रीड ओनली, यानी कि आप सिर्फ इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसमें कुछ भी जो चेंजेस है वो नहीं कर सकते, कुछ भी बढ़ा नहीं सकते, कुछ भी घटा नहीं सकते, सिर्फ क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। रोम स्थायी मेमोरी का एक छोटा क्षेत्र है। जब आप उसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकते तो वो कैसी मेमोरी हो गई, स्थायी मेमोरी होगी, यानी कि परमानेंट मेमोरी हो गई, जो कंप्यूटर चालू होने पर स्टार्टअप निर्देश प्रदान करता है, ठीक है। जब आप कंप्यूटर ऑन करेंगे तो जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो रीड ओनली मेमोरी से ही आएंगे। रोम में निर्देश निर्माता द्वारा निर्धारित किए जाते हैं और उपयोगकर्ता द्वारा इन्हें बदला नहीं जा सकता। यही हम अभी बता रहे थे कि जो भी कंप्यूटर आपका बनता है, ठीक है, उसमें ये प्री इंस्टॉल होती है, इसमें आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। रोम में अंतिम निर्देश कंप्यूटर को ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करने का निर्देश देता है। तो इसको बहुत ज़्यादा याद रखिएगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो आपका है वो किस में है, रीड ओनली मेमोरी में है। ओके, अब बात करते हैं रैंडम एक्सेस मेमोरी की। इसकी स्पेलिंग्स, फुल फॉर्म्स याद रखिएगा, ये एब्रीवेशंस जो आपके एक टॉपिक है उसमें काम आएंगे, ठीक है। यह मेमोरी का वह क्षेत्र है जो कंप्यूटर के संचालन के दौरान डेटा और प्रोग्राम निर्देश संग्रहित किए जाते हैं। यह अस्थायी मेमोरी है। बिजली बंद होने पर रैम में संग्रहित डेटा हमेशा के लिए नष्ट हो जाता है। इस कारण से यह बहुत महत्वपूर्ण है कि आप अपना कंप्यूटर बंद करने से पहले अपना काम सहेज लें। मतलब ये है यहाँ पर कि रैंडम एक्सेस मेमोरी जो है वो एक अस्थायी मेमोरी होती है, ठीक है। कोई भी जब आप वर्ड पर, पावर पॉइंट पर या कोई भी वर्क आप जब कंप्यूटर पर कर रहे होते हैं, टाइपिंग वगैरह, तो उसको बराबर सेव करते रहना होता है। अगर आप उसको सेव नहीं करेंगे एंड बाई चांस लाइट चली गई, ठीक है, तो डेस्कटॉप में क्या होता है कि लाइट गई, आपका कंप्यूटर भी बंद हो जाता है, ठीक है। तो वैसे उसके लिए यूपीएस वगैरह होते हैं कि यूपीएस में क्या है आपका लगभग fifteen, ten to fifteen minute, minutes जो आपका कंप्यूटर है लाइट जाने के बाद ऑन रहता है, बट फिर भी बाई चांस अगर लाइट चली गई तो आपका जो डेटा है वो ऑल ओवर डिलीट हो जाएगा, तो उसको सेव करते रहना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो इतना आप यहाँ पर समझ गए होंगे कि रैंडम एक्सेस मेमोरी कैसी है, एक अस्थायी मेमोरी है, इससे संग्रहित डेटा है, लाइट बंद होने पर डिलीट हो जाता है, तो उसको आपको सेव करते रहना होता है। ओके, नेक्स्ट है आपकी सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी के टू टाइप्स हो गए। सेकेंडरी मेमोरी कैसी होती है? सेकेंडरी मेमोरी में फाइलों का स्थायी रूप से स्टोर किया जाता है। द्वितीयकरण भंडारण से लाभ बड़ी स्थान क्षमता, विश्वसनीयता, सुविधा और मितव्ययता है। मतलब सेकेंडरी मेमोरी में आपके सेकेंडरी पार्ट्स आते हैं, जैसे कि आपकी पेन ड्राइव, सीडी, D, DVD हो गई, ऑप्टिकल ड्राइव हो गई, ठीक है, जिसमें आप डेटा को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में भी आ, सेव कर सकते हैं।
जैसे कि आपने कोई डेटा बनाया, कोई फाइल बनाई, अब आपको यहाँ से कहीं और लेकर जाना, किसी और सिटी में लेकर जाना है, तो आप क्या करेंगे, पेन ड्राइव, ठीक है, डीवीडी, सीडी, इनमें ही तो अपने डेटा को सेव करेंगे। फिर उस सीडी को लेकर जाएंगे, उस डीवीडी को लेकर लेकर जाएंगे, अपना पूरा जो कंप्यूटर सिस्टम है उसको उठाकर तो नहीं लेकर जाएंगे। तो ये वाली जो मेमोरीज होती हैं, जैसे पेन ड्राइव हो गई, सीडी, डीवीडी, ये आपकी सेकेंडरी मेमोरी कहलाती हैं। उदाहरण के लिए जैसे हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क एक आंतरिक डिस्क है, ये सीपीयू के अंदर पाई जाती है हार्ड डिस्क, ओके। चुंबकीय ऑक्साइड से लेपित एक धातु की थाली है जिसे डेटा का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुंबकित किया जा सकता है। हार्ड डिस्क विभिन्न आकारों में आती है और इन्हें डिस्क पैक में इकट्ठा किया जाता है। पर्सनल कंप्यूटर के लिए हार्ड डिस्क सीलबंद मॉड्यूल में three three one upon two disk है। हार्ड डिस्क फ्लॉपी डिस्क की तुलना में बहुत अधिक मात्रा में भंडारण करने में सक्षम होती है। पर्सनल कंप्यूटर के लिए हार्ड डिस्क की को गीगाबाइट में मापा जाता है। किसको मापा जा, किस में मापा जाता है, याद रखिएगा गीगाबाइट में। कुछ अन्य उदाहरण जैसे hard drive, L S D, S S D, flash, optical drive, U S D drive आदि, ये आपके सेकेंडरी मेमोरी के एग्जाम्पल हैं। ये गैर वाष्पशील यानी कि नॉन वॉलेटाइल, स्थायी और कंप्यूटर या प्रोसेसर द्वारा तुरंत पहुंच योग्य नहीं है, ठीक है। अब पहुंच योग्य नहीं है से मतलब ये हो गया, जब आप सी डी डी वी डी को कंप्यूटर में इंसर्ट कराएंगे तभी तो आप उसके डेटा को पा सकते हैं, तभी कंप्यूटर उसके डेटा को पा सकता है। जब तक आप सीडी या डीवीडी को बाहर रखेंगे तो कंप्यूटर की पहुंच से भी वो बाहर हो गई, ठीक है। तो इस लाइन का मतलब आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं, history of development of computer. History के बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि जो कंप्यूटर है उसकी शुरुआत कैसे हुई, सबसे पहले कैसे कंप्यूटर बना। शुरुआत में कंप्यूटर नहीं थे, जोड़ने घटाने के लिए मनुष्य अपनी उंगलियों और पैर की उंगलियों का उपयोग करता था। उसके बाद आया अबेकस, ठीक है। अबेकस को पहला यांत्रिक गणना उपकरण माना जाता है, इसको फर्स्ट मैकेनिकल कैलकुलेटिंग डिवाइस कहते हैं। अबेकस में सिर्फ दो ऑपरेशन कर सकते थे, एक तो जोड़, नेक्स्ट घटाओ, यानी कि एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। अबेकस एक फ्रेम से बना होता है जिसमें छड़ों को छड़ पर फिसलने वाले गोल मोतियों के साथ फिट किया जाता है। आपने अपने घर में, जो भी किसी के घर में बच्चे होंगे तो उनके लिए आप एक बार अबेकस ज़रूर लेकर आए होंगे, या नहीं लाए हैं तो ज़रूर उनको दिखाइएगा। क्षैतिज पट्टियों में प्रत्येक में दस मोती होते हैं जो इकाई, दहाई, सैकड़ा आदि का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो कैसा होता है अबेकस, इसको देख लेते हैं। देख लीजिए इसको कि ये पहले पूरा फ्रेम हो गया, ठीक है, ये यूनिट पॉइंटर हो गए, upper beads, lower beads, pointer, middle bar, rods, ठीक है। ये पूरा जो इसका अबेकस का पार्ट है वो सभी यहाँ पर डिस्कस किए गए हैं।
नेक्स्ट है आपका नेपियर्स बोन। नेपियर बोन एक मैनुअल रूप से संचालित गणना उपकरण है जिसे जॉन नेपियर, ये नाम ज़रूर याद रखिएगा कि किसने कौन सा जो कंप्यूटर है या जो भी गणना करने वाला यंत्र है किसने इन्वेंट किया और कब इन्वेंट किया वो इतना ज़रूरी नहीं है, बट इन्वेंट करने वाले का नाम आपको पता होना चाहिए। तो नेपियर्स बोन्स को किसने किया है? जॉन नेपियर ने 1617 में संख्याओं के उत्पाद और भागफल की गणना के लिए बनाया था। नेपियर ने गिनती के लिए हड्डी की छड़ों, इसमें लकड़ी की, धातु की, हाथी दांत की भी छड़ें छड़ों का यूज़ किया गया है, का उपयोग किया, जहां उन पर संख्याएं मुद्रित की गई। इन छड़ों की मदद से कोई भी तेजी से जोड़, घटाव, गुणा और भाग कर सकता है। ठीक है, अबेकस में क्या था, सिर्फ आप एडिशन सब्ट्रैक्शन कर सकते थे, बट यहाँ पर आप चारों ऑपरेशंस कर सकते हैं, यानी कि addition, subtraction, multiplication and division. Okay, board के बाएं किनारे को नौ वर्गों में विभाजित किया गया है जिनमें एक से नौ तक की संख्याएं हैं। तो इसमें आपकी याद रखने वाली बात कौन सी है कि नेपियर्स बोन को किसने इन्वेंट किया। ठीक है, नेक्स्ट इसमें कितने ऑपरेशन कर सकते थे, तो चार ऑपरेशन कर सकते हैं। और इसमें कितने, ये वाली लाइन याद रखिएगा, जिनमें एक से नौ तक की संख्याएं हैं, नौ वर्गों में विभाजित किया गया, बस इतना ही इसमें याद रखिए। नेक्स्ट यहाँ पर देख लीजिए नेपियर बोन कैसा है, तो ये ज़ीरो से स्टार्ट होकर नाइन तक आपकी जो गणनाएँ हैं वो यहाँ पर की जा सकती हैं। नेक्स्ट है स्लाइड रूल। तो स्लाइड नियम एक यांत्रिक कैलकुलेटर है जिसे प्राथमिक रूप से गुणा और भाग करने के लिए दो नियमों का स्लाइड करके हाथ से संचालित किया जाता है और संभवतः घातांक, मूल, लघुगणक और त्रिकोणमिति के भी जो ऑपरेशंस हैं वो कैलकुलेशन है वो भी इसमें कर सकते हैं। तो मेनली किसके लिए किया गया है, सिर्फ मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीज़न के लिए किया गया है, बट इसमें घातांक, मूल, लघुगणक और त्रिकोणमिति भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, स्लाइड नियम का आविष्कार 1600 के दशक में विलियम आउटरेट द्वारा किया गया था, लेकिन इसका व्यापक रूप में उपयोग 1800 के दशक के मध्य में शुरू हुआ, जब अमेडी मैनहेम नामक एक फ्रांसीसी तोपखाने अधिकारी ने एक संस्करण विकसित किया जो इंजीनियरों के बीच में लोकप्रिय हो गया। तो यहाँ पर आप स्लाइड रूल को समझ गए होंगे। ऑपरेशन ज़रूर याद रखिएगा, ये आपका स्लाइड रूल है, इसको देख लीजिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं पास्कल्स कैलकुलेटर, जिसको कहा जाता है पास्कालाइन। वर्ष सोलह सौ बयासी बयालीस में एक फ्रांसीसी वैज्ञानिक ब्लेज पास्कल ने पास्कल कैलकुलेटर नामक एक जोड़ने वाली मशीन का आविष्कार किया, जो इसमें गियर की मदद से अंकों की स्थिति का प्रतिनिधित्व करता है। किसकी मदद से? गियर के। नाम याद रखिएगा इन्वेंटर का कौन है, ब्लेज पास्कल। ओके, हालांकि ये मशीन कंप्यूटर इंजीनियरिंग की शुरुआती अग्रदूत थी, लेकिन कैलकुलेटर बड़ी व्यावसायिक सफलता पाने में विफल रहा। मतलब इसमें छोटे ऑपरेशंस, छोटे मल्टीप्लिकेशंस, एडिशंस तो कर सकते थे, बट बड़ी कैलकुलेशन को नहीं किया जा सकता था। यह केवल जोड़ और घटाव ही कर सकता था। इसमें डायल में हेरफेर करके संख्याएं दर्ज की जाती थी। तो यहाँ पर आपने क्या समझा कि इसमें भी हम सिर्फ एबेकस की तरह एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन ही कर पा रहे हैं। मशीन में पहिए, गियर और सिलेंडर शामिल थे। तो मशीन कैसी थी उसको भी देख लेते हैं।
देख लीजिए आप, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, ये पीडीएफ वगैरह आपको मिलेगी तो उसमें आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। लेबिनिज कैलकुलेटर वर्ष 1646 में लिबनिज को एक कैलकुलेटर के रूप में सफलतापूर्वक बाजार में पेश किया गया था। इसे 1673 में आगे डिज़ाइन किया गया था, लेकिन इसे पूरा होने में सोलह सौ चौरानवे तक का समय लगा। ठीक है, तो आप समझ सकते होंगे कि एक एक कंप्यूटर को बनाने के लिए, एक एक कैलकुलेटिंग डिवाइस को बनाने के लिए कितना ज़्यादा समय लग जाता था उस समय। इसका आविष्कार जर्मन गणितज्ञ गॉटफ्रीड विल्हेम लाइबनिज ने किया था। कैलकुलेटर बुनियादी गणितीय कार्य जैसे कि जोड़, घटाना, गुणा और भाग कर सकता है। पहियों को समकोण पर रखा गया था जिन्हें एक विशेष स्टेपिंग तंत्र द्वारा विस्थापित किया जा सकता था। ठीक है, आप टाइम देखिए कि कितना ज़्यादा टाइम लगता था। ये आपका पूरा जो इनका कैलकुलेटिंग डिवाइस है वो है। नेक्स्ट है पंच कार्ड। पंच कार्ड का आविष्कार जोसेफ मैरी जैकवार्ड ने 1801 में किया था। ये छिद्रित कार्ड एक कठोर कागज़ का टुकड़ा होता है जिसमें डिजिटल डेटा होता है जो पूर्व निर्धारित स्थिति में छेद की उपस्थिति या अनुपस्थिति द्वारा दर्शाया जाता है। कैसे होते हैं पंच कार्ड, उनको भी देख लेते हैं। ठीक है, ये एक मोटा कागज़ है, उसी में ये पंचेस द्वारा बनाए हुए हैं। Okay, analytical engine the first computer, तो इसके बारे में हम कल पढ़ चुके हैं कि चार्ल्स बेबेज थे फादर ऑफ कंप्यूटर। इन, इन्होंने क्या किया है, पहला जो कंप्यूटर बनाया, पहली जो डिवाइस बनाई एनालिटिकल इंजन, जिसको फर्स्ट कंप्यूटर कहा गया, इसी वजह से चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ कंप्यूटर कहा गया। ठीक है, उसके बाद इन्होंने डिफरेंस इंजन भी बनाया था, लेकिन एनालिटिकल इंजन को फर्स्ट कंप्यूटर कहा गया। आप कल की क्लास के पीडीएफ और क्लास ज़रूर देख लीजिएगा। ये विश्लेषणात्मक इंजन पहली पूरी तरह से स्वचालित गणना मशीन ब्रिटिश कंप्यूटिंग अग्रणी चार्ल्स बेबेज, जिनकी इन्होंने यहाँ पे डेट लिखी हुई, इसको देख लीजिए, द्वारा बनाया गया था, जिन्होंने पहली बार 1812 में गणितीय तालिकाओं की गणना और प्रिंट करने के लिए उन्नत गणना मशीन की विचार की कल्पना की थी। ठीक है, इस विश्लेषणात्मक इंजन में एक अंकगणितीय तर्क इकाई, सशर्त शाखाओं और लूप के रूप में नियंत्रण प्रवाह और एकीकृत मेमोरी को शामिल किया गया, जिसमें ये सामान्य प्रयोजन के कंप्यूटर के लिए पहला डिज़ाइन बन गया, जिसे आधुनिक शब्दों में ट्यूरिंग पूर्ण के रूप में वर्णित किया जा सकता है। ठीक है, एनालिटिकल इंजन में ही जो लेडी थी जिनको प्रोग्राम मदर ऑफ प्रोग्रामिंग कहा गया है, उन्होंने पहला प्रोग्राम बनाया था। तो उन सभी के बारे में कल की क्लास में डिस्कस कर दिया गया है, उसको देख ज़रूर लीजिएगा। नेक्स्ट आपका टॉपिक जो जनरेशन्स हैं कंप्यूटर की, ठीक है, 5 जनरेशन्स, उनसे रिलेटेड होगा, उसको ज़रूर देखिएगा। हो सकता है क्लास आपकी कल ही आ जाए। क्लास कैसी लगी उसका जो फीडबैक है वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा एंड चैनल को शेयर करिए। Thanks for watching.